नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने सक्सेस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मॉडल पेपर का सीरीज नंबर है फोर्थ। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे BA political science model question के बारे में, जो कि 2020 और 21 सेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी 2021 में जो बीए के पॉलिटिकल साइंस का जो एग्ज़ाम होने वाले हैं उसमें क्या कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आज की इस वीडियो में सारे जानकारी हम आपको बताने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखते रहिएगा और आगे आपके सामने बहुत सारे क्वेश्चन की सीरीज है, तो हम वो भी आप लोगों को बताएंगे कि किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में डाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आप चाहे BA first year, second year, third year, किसी भी ईयर के छात्र हों और साथ साथ में आप इंडिया के किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हों, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो पूरी सीरीज, पूरी वीडियो ध्यान से समझिएगा और ध्यान से क्वेश्चन को आप लोग अपने माइंड में सेट कर लीजिएगा। तो बिना देरी के आगे बढ़ते हैं। हम आपको बता दें इस वीडियो में जो क्वेश्चन इंक्लूडेड है वो है मल्टीपल चॉइस, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो BA First Year में है उसमें तो कंपलसरी है कि आप सभी के एग्जाम जो होंगे BA First Year में वो 99% यूनिवर्सिटी में जो क्वेश्चन आते हैं वो फर्स्ट ईयर में मल्टीपल क्वेश्चन यानी ऑब्जेक्टिव ही आते हैं। सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में कुछ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव आते हैं और बाकी उसमें रिटर्न होते हैं। लेकिन इस बार कोविड की वजह से हो सकता है कि सभी ईयर में यानी first year, second year, third year, तीनों ईयर में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आए, यानी कि मल्टीपल चॉइस। तो हम आशा लगा के चलते हैं जो कि सभी छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान से आप लोग समझिएगा एक एक क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है आज की सीरीज का, निम्न में से चौरी चौरा कांड कब हुआ था? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे 1925, 1923, 1922, 1920। इसी तरह के क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में देखने के मिलेंगे, चाहे आपका ओएमआर सीट पे एग्जाम हो या फिर ऑनलाइन हो। दोनों मॉड अगर दो, दोनों मॉडल में होते हैं एग्जाम आप लोगों के, तब भी इसी तरह के क्वेश्चन आप लोगों को देखने मिलेंगे। ओएमआर सीट में होगा तो आप लोगों को गोला करना होगा, अगर आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा तो वहाँ टिक करना होगा जो राइट आंसर होगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर फिलहाल जिन छात्रों को मालूम हो वो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ठीक है, तो मैं तो बताऊंगा ही, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर 1922 ईस्वी में चौरी चौरा कांड हुआ था। ठीक है, बहुत सा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने सीरीज में डाले हैं, तो ध्यान से अगर समझेंगे तो आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होंगे ये सारे क्वेश्चन। ओके, मैं कोशिश करता हूँ कि जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो वो भी वही मैं आप तक प्रोवाइड करूँ, क्योंकि पिछले 3-4 सालों से मैं लगातार एक्सपीरियंस कर रहा हूँ कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं एग्जाम के लिए वही मैं आप तक प्रोवाइड करता हूँ और रिपीट हुए क्वेश्चन हुए होते हैं ये। ठीक है, जो मैं क्वेश्चन बताने वाला हूँ अगर आप ध्यान से समझेंगे तो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और जिन छात्रों को कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है तो वीडियो के लास्ट में आप लोग ज़रूर पूछिएगा। ठीक है, लेकिन प्लीज़ वीडियो को पहले देख लीजिएगा पूरा। ओके, दूसरा क्वेश्चन कि भारत छोड़ो आंदोलन में करो या मरो का नारा किसने दिया? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे महात्मा गांधी ने, चंद्रशेखर ने, सुभाष चंद्र बोस ने, जवाहरलाल नेहरू ने। तो ये क्वेश्चन तो जनरली है, आई होप आप सभी को मालूम ही होगा, लेकिन फिर भी इस तरह के क्वेश्चन जनरली एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, क्योंकि बहुत सारे छात्रों को नहीं मालूम होता है, मालूम होते हुए वो कन्फ्यूज रहते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, मैं आपको बता देता हूँ। महात्मा गांधी, भारत छोड़ो आंदोलन में करो या मरो का नारा महात्मा गांधी ने दिया था, ओके। और साथ साथ में मैं आपको ये भी बता दूं, अगर टाइप करने में कोई वर्ड मिस हो गया होगा तो उसे आप इग्नोर कर दीजिएगा प्लीज़, क्योंकि टाइप करने में कोई वर्ड मिस हो सकता है, ओके। तो अगला क्वेश्चन है कि गांधी जी द्वारा नमक कानून कब तोड़ा गया? ऑप्शन आपको मिल जाएगा 1923, 1938, 1935 और 1930। मैं ऑप्शन इसलिए आप तक आ, मैं रिपीट कर रहा हूँ जिससे आप लोगों को भी माइंड में सेट हो जाए, ठीक है। वरना मैं इसका आंसर बता के आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ सकता हूँ, लेकिन अगर इस तरह मैं डीप में थोड़ा टाइम लेकर आप तक क्वेश्चन को समझाऊंगा तो आपके भी जल्दी समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा 1930। अगला क्वेश्चन है कि पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? नंबर एक लाजपत राय को, एनी बेसेंट को, महात्मा गांधी को, जवाहरलाल नेहरू को। तो ये क्वेश्चन तो शायद बहुत कम छात्रों को मालूम होगा, लेकिन फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा A number, Lajpat Rai, okay, A number. अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो ऑलमोस्ट सभी छात्रों को मालूम होगा, तो ऑप्शन भी मिल जाएंगे 1860, 1910, 1885 और 1875। तो फिलहाल राइट आंसर किन छात्रों को मालूम कमेंट में जरूर बताइएगा आप लोग, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर 1910 में। अगला क्वेश्चन है कि नई दिल्ली के पहले भारत की राजधानी कहाँ थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप सभी जो कंपटीशन के छात्र हैं उनको मालूम ही होगा इसका राइट आंसर क्या होगा। नंबर एक है कलकत्ता और लखनऊ, मुंबई, जयपुर, ऑप्शन चारों हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नई दिल्ली के पहले भारत की राजधानी वो कलकत्ता थी। राइट आंसर इसका हो जाएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन है आर्य समाज के संस्थापक निम्न में से कौन है? नंबर एक राजा राम मोहन राय, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, महात्मा गांधी, स्वामी दयानंद सरस्वती। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, स्वामी दयानंद सरस्वती जी आर्य समाज के संस्थापक हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से भारत का अंतिम गवर्नर कौन था? Rajendra Prasad, Lord Canning, Lord Mountbatten, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भारत में, सॉरी भारत का जो अंतिम गवर्नर था वो लॉर्ड माउंटबेटन थे, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि 1928 में कांग्रेस के कौन अध्यक्ष थे? 1928 में कांग्रेस के कौन अध्यक्ष थे? नंबर एक मोतीलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, स्वामी विवेकानंद और प्यारेलाल। क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मालूम ही होगा कि ए नंबर हो जाएगा मोतीलाल नेहरू। ओके, अगला क्वेश्चन है दस नंबर है कि भारत में अंग्रेजी भाषा की शिक्षा को किसने अनिवार्य किया? Lord Ripon, Lord Lytton, Lord Canning, Lord Macaulay. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भारत में अंग्रेजी भाषा की शिक्षा को अनिवार्य करने वाले लॉर्ड मो मैकाले हैं, मैकाले। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहीं कहीं पूछ लिया जाता है, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, आपके दोनों काम आएगा, इस एग्जाम के भी काम आएगा, यानी कि जो आपको बीए का है पॉलिटिकल साइंस का इस सब्जेक्ट उसमें भी, और आपके जो कंपटीशन की तैयारी अगर जो छात्र कर रहे हैं उनके लिए भी ये जानना जरूरी है। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आर्य समाज के संस्थापक निम्न में से कौन है? राजा राम मोहन राय, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, महात्मा गांधी और स्वामी दयानंद सरस्वती। फिलहाल ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, यानी कि अभी मैंने ऊपर बताया था, ठीक है, तो दोबारा आ गया, कोई बात नहीं है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा स्वामी दयानंद सरस्वती। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों कुछ क्वेश्चन रिपीट हो चुके थे, इसीलिए डायरेक्ट ग्यारह नंबर से मैं पंद्रह क्वेश्चन पे आ चुका हूँ, क्योंकि पांच क्वेश्चन रिपीट हो चुके थे, ठीक है, तो इसलिए पंद्रह क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? ऑप्शन मिल जाएंगे लखनऊ, जयपुर, अमृतसर, मेरठ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर मेरठ, ठीक है। तो चलिए मेरठ पे क्लिक करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन थे या कौन है, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ये अब थे नहीं जो संस्थापक इन्होंने किया संस्था, ठीक है, वो अब है नहीं, लेकिन ऐसे क्वेश्चन हो सकते हैं, आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। तो ऑप्शन आ जाएगा दयानंद सरस्वती, बाल गंगाधर तिलक, विवेकानंद, दादा भाई नौरोजी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों डी नंबर दादा भाई नौरोजी, ठीक है, संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राजनीति में प्रवेश करने के पूर्व गांधी जी ने किस सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? ऑप्शन मिल जाएगा अहमदाबाद, चंपारण और खेड़ा, डी नंबर इनमें से सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। भारतीय राजनीति में प्रवेश करने से पूर्व गांधी जी ने इन सभी सत्याग्रहों का नेतृत्व किया था, इसलिए राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि चौरी चौरा नामक स्थान किस जिले में आता है? आजमगढ़, बनारस, बलिया, गोरखपुर। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गोरखपुर में चौरी चौरा नामक स्थान आता है, ठीक है, गोरखपुर। ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय पूर्व पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए के रविन्द्रनाथ टैगोर, फिरोज शाह, राजा राम मोहन राय, गोविंद बल्लभ भाई पंत, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से काकोरी कांड का संबंध किससे था? नंबर एक भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, राम प्रसाद बिस्मिल, महात्मा गांधी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है, तो आपको ये क्वेश्चन जानना बहुत ही जरूरी है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा C number, Ram Prasad Bismil. Okay, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन उदारवादी माने जाते हैं? नंबर एक तिलक, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले, विवेकानंद। तो इनमें से जो उदारवादी माने जाते हैं वो हैं सुरेंद्र नाथ बनर्जी। ठीक है, बी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? ऑप्शन मिल जाएंगे मदन मोहन मालवीय और बी नंबर है जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, राजेंद्र प्रसाद। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना मदन मोहन मालवीय जी ने की थी, इसलिए राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि 1930 में गांधी जी ने सबने अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? ऑप्शन मिल जाएगा सेवाग्राम, साबरमती, दांडी, वर्धा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा साबरमती से गांधी जी ने सबने अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया था। राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि किस वर्ष 26 जनवरी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने स्वतंत्रता दिवस सर्वप्रथम मनाया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जानना तो हर किसी को इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन मिल जाएगा 1930, 1935, 1925, 1920। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मालूम ही होगा, नहीं होगा तो मैं बता देता हूँ 1930। ठीक है, छब्बीस जनवरी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने स्वतंत्रता दिवस सर्वप्रथम 1930 ईस्वी में मनाया था। ओके, अगला क्वेश्चन है कि गदर आंदोलन के संस्थापक कौन थे? महात्मा गांधी, लाला हरदयाल, इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू। राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का B number, Hardayal. Okay, Hardayal. चलिए लाला हरदयाल हो जाए। अगला क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया 9 अगस्त उन्नीस सौ बावन में, 2 जुलाई उन्नीस सौ बयालीस में, 8 सितंबर उन्नीस सौ बयालीस में, 2 अगस्त उन्नीस सौ तैंतालीस में। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कि भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त उन्नीस सौ बावन ईस्वी में प्रारंभ किया गया था, इसलिए क्वेश्चन राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन है कि इंडियन नेशनल आर्मी का गठन कहाँ हुआ? England, Noida, Singapore, Japan. Question का राइट आंसर हो जाएगा कि इंडियन नेशनल आर्मी का गठन सर्वप्रथम या आर्मी का गठन सिंगापुर में हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि यंग इंडिया पुस्तक किसने लिखी? जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह, लाला लाजपत राय, सुभाष चंद्र बोस। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कि यंग इंडिया पुस्तक सुभाष चंद्र बोस जी ने लिखी थी, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा डी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष सोनिया गांधी, एनी बेसेंट, सरोजिनी नायडू, इंदिरा गांधी। ये राजनीति शास्त्र के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मालूम ही होगा कि कौन हो सकते हैं। तो मैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोगों को बिना देरी के बता देता हूँ। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, एनी बेसेंट, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं, फिलहाल इस सीरीज़ में ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन ही थे, ठीक है। इतने ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आप सभी के एग्जाम के लिए, जो कि आप सभी के एग्जाम के लिए और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट हैं। मुझे जो इंपॉर्टेंट लगे वो मैं आप तक प्रोवाइड कर रहा हूँ। फिलहाल अगर आप लोग के कमेंट आएंगे तो और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस पर मैं रिसर्च करके आप तक प्रोवाइड करूँगा। लेकिन फिलहाल आज के इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चन। अगर आपका कोई क्वेश्चन, कोई सुझाव है तो बेशक कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप किसी भी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर भी चाहिए तो आप कमेंट में बताएं। धीरे धीरे मैं सभी, चाहे B A, B S C, B com, सभी छात्रों के जो भी सब्जेक्ट है उनके मैं मॉडल पेपर आप तक प्रोवाइड करूंगा, मॉडल क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा। बस आप लोगों को थोड़ा वेट करना होगा, ठीक है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग सीरीज को यानी कि इस क्लास को ज्वाइन करिए, ठीक है। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।